2021 आ चुका है दोस्तों और अब हमें जो है इंटरनेट की बहुत ही ज्यादा जरूरत होती है, चाहे मैं किसी बच्चे के बारे में बात करूं या फिर किसी 80 साल के बुढ़े के बारे में बात करूं, सभी को यार इंटरनेट की बहुत ज्यादा जरूरत होती है। तो अगर आपके Computer के अंदर इंटरनेट नहीं है और आप निराश हो रहे हैं कि यार हमारे तो Computer के अंदर इंटरनेट ही नहीं है, इसके अंदर हम WiFi कैसे चलाएंगे, तो ये मेरे पास एक डिवाइस है, एक यंत्र है, जैसे ही आप इसको अपने Computer के अंदर लगाओगे वो WiFi पकड़ना शुरू कर देगा। तो आइए डिटेल में इसके बारे में बात करते हैं। तो ये है TP-Link का एक WiFi adapter. आप जैसे ही इसको अपने Computer के अंदर लगाओगे तुरंत यार उसके अंदर WiFi आ जाएगा। अब इसको इंस्टॉल कैसे करते हैं उसके बारे में बात करते हैं। अच्छा, इससे पहले कि हम लोग आगे बढ़े, मैं आपको बताना चाहता हूं कि हमारे चैनल के ऊपर ऐसे ही computers and PC, gaming PCs वगैरह इन सब के बारे में बात करते हैं। तो अगर आपका भी इंटरेस्ट है सो मेक श्योर कि आप चैनल को सब्सक्राइब करके रखें और उस घंटे को जरूर दबाएं, वरना आप तक घंटा नहीं पहुंचेगा। क्या नोटिफिकेशन, घंटा आप तक नोटिफिकेशन नहीं पहुंचेगी। तो नोटिफिकेशन चाहिए तो उस घंटे को जरूर दबाएं। और साथ ही में भाई लोग, अगर आपको अपने लिए कोई PC परचेस करना हो, चाहे गेमिंग के लिए करना हो या फिर एडिटिंग के लिए, आप हमारी वेबसाइट modxcomputers.com को चेकआउट कर सकते हो। यहां पर आपको काफी सारे प्रीबिल्ड पीसीज देखने को मिल जाते हैं, उसमें से अगर आप परचेस करना चाहते हो तो कर सकते हो, वरना अगर आपकी कोई कस्टम रिक्वायरमेंट है तो आप हमको कॉन्टैक्ट भी कर सकते हो। साथ ही में गाइस आपको बताना चाहता हूं कि यहां पर आपको पेरिफेरल्स भी मिल जाएंगे, जैसे कीबोर्ड, माउस, हेडसेट हो गए, और साथ ही में PC Components के कॉम्बोज भी मिल जाएंगे, motherboard, प्रोसेसर और रैम के। सो मेक श्योर कि आप हमारी वेबसाइट को जरूर चेकआउट करें अगर आपको अपने लिए कोई इन सब में से कुछ भी परचेस करना था तो लिंक मिल जाएगी आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में। अब चलिए इस प्रोडक्ट की हम लोग एक छोटी सी अनबॉक्सिंग देख लेते हैं। सबसे पहले तो बॉक्स देख लो भाई, हमें यहाँ पर कुछ इस तरीके से देखने को मिल जाता है। अब जैसे ही आप इसके बॉक्स को ओपन करोगे तो यहाँ पर हमें कुछ एज सच कुछ भी मतलब कोई खतरनाक अनबॉक्सिंग नहीं है, बस खाली एक हमें यहाँ पर अपना WiFi कार्ड देखने को मिल जाता है, ठीक है। तो इसको मैं साइड में रख लेता हूं और एक छोटा सा ब्रैकेट देखने को मिल जाता है लो प्रोफाइल सिस्टम्स के लिए और बाकी हाई प्रोफाइल सिस्टम के लिए इसके अंदर लगा के दिया गया है। बाकी इसके नीचे देख लेते हैं कि और क्या मिलता है। एक हमें यूजर मैनुअल मिल जाती है इसकी, जिसकी हमें कुछ खास वैसे ज़्यादा ज़रूरत है नहीं, और एक C D D V D kind of मिल जाती है जिसके अंदर शायद इसका ड्राइवर होगा। एंड इसको मैंने जो है पैकेट से बाहर निकाल लिया है और एकदम छोटू सा है ये। अब डिटेल में बात करते हैं कि इसको हमें इंस्टॉल कैसे करना है और कहां पर इसको लगाते हैं। तो ये है भाई लोग वो PC, वो Computer जिसके अंदर हम लोग इस WiFi कार्ड, इस WiFi adapter को इंस्टॉल करने वाले हैं। अब इसको इंस्टॉल कैसे करते हैं उसके बारे में हम लोग बात करते हैं। अब देखो ये जो मेरे पास PC है ये थोड़ा सा नए जमाने का है, तो घबराने वाली कोई बात नहीं। अगर आपके आपके पास जो PC अगर वो पुराने जमाने टाइप का, जैसे इंटेल विंटेल का आते थे ना पुराने I three I five वाले, कोर टू डुओ वाले, तो वो अगर कोई पुराना Computer भी है तो उसके अंदर भी आप इसको आराम से यूज कर सकते हो, इस WiFi कार्ड को, इस WiFi adapter को, ठीक है। अच्छा, अब इसको लगाते कहां पर हैं उसके बारे में बात करते हैं। जैसे कि आजकल हमारे जो सिस्टम आते हैं उसके अंदर हमें एक्स सिक्सटीन स्लॉट मिलता है, जो पुराने वाले इंटेल के आते थे कुछों में एक्स फोर मिलते थे, ठीक है, तो वेरी करता है। बट ये जगह घेरेगा सिर्फ एक्स वन की।
तो मोस्ट प्रोबेबली आपके, आप अगर आज के ज़माने का कोई PC यूज़ कर रहे हो, जैसे कि B four fifty motherboard use कर रहे हो, कोई B five fifty motherboard use कर रहे हो, ठीक है, उसके अंदर WiFi कर नहीं दिया गया है और आप इसको लगाना चाहते हो, तो आप ग्राफिक्स कार्ड का जो मेन स्लॉट होता है ना एक सिक्सटीन वाला, उसके ऊपर या फिर नीचे देखना, आपको छोटे छोटे से स्लॉट्स दिखेंगे, मैं आपको अभी दिखाता हूं। अच्छा, यहां पर अब आप इसको पास से देखो, यहां पर हमारा लेजेंडरी जी टी सेवन टेन लगा हुआ है, उसके ऊपर आपको एक ये छोटा सा स्लॉट दिख रहा होगा, ये मोस्ट प्रोबेबली आपके भी PC के अंदर होगा, ठीक है, उस motherboard में भी ये दिया गया होगा। ये तो खैर ए थ्री ट्वेंटी motherboard है, इसमें दिया गया है, बाकी जितने भी motherboards हैं उनके अंदर मोस्ट प्रोबेबली ये जो स्लॉट है ये दिया जाता है एक्स वन वाला। अब जिनको थोड़ा ज्यादा टेक्निकल नहीं पता है और उनको ये लग रहा है कि भाई मेरे motherboard में तो इससे बड़ा स्लॉट है, ये तो आप जो स्लॉट दिखा रहे हो तो छोटा सा है, तो अगर आपका बड़ा स्लॉट भी है तो उसके अंदर भी ये चल जाएगा, ठीक है, ऐसी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। ये सिर्फ एक्स वन स्लॉट को ही घेरता है, बट अगर बड़ा स्लॉट है तो उसमें भी घुसा देना चल जाएगा। अब इसको लगाते कैसे हैं वो देख लेते हैं। तो ये रहा भाई हमारा WiFi कार्ड जो कि मैंने इंस्टॉल कर दिया है, एंड मैंने ग्राफिक्स कार्ड जो है वापस इसके नीचे लगा दिया। तो पहले मैंने ग्राफिक्स कार्ड निकाला, फिर WiFi कार्ड लगाया, फिर मैंने वापस से ग्राफिक्स कार्ड को जो है यहाँ पर इंस्टॉल करा है। और ये हमारा लेजेंडरी जी टी सेवन टेन है, और देख सकते हो जो हमारा WiFi कार्ड है इसमें से एक एंटीना भी है, तो ये सिग्नल को जो है रिसीव करने में, कैच करने में जो है काफी ज्यादा हेल्प करेगा। तो अगर आपका कोई भी ऐसा PC है जिसके अंदर WiFi नहीं है तो एक सिंपल सी चीज को इंस्टॉल करके आप उसके अंदर WiFi जो है लगा सकते हो। अच्छा, अब मैंने इंस्टॉल तो कर दिया, अब हम जो है जल्दी से इसको ऑन करके देखते हैं एंड देखते हैं कि क्या इसके अंदर WiFi आ रहा है या फिर नहीं आ रहा है। सारी तारों को दोस्तों मैंने यहाँ पर जोड़ दिया है एंड अब हम लोग फटाफट से इस PC को ऑन करते हैं और देखते हैं कि क्या इसके अंदर हमें WiFi मिलता है या फिर नहीं। वैसे तुम्हें याद हो तो इसके अंदर एक सीडी निकली थी और उसके अंदर पता नहीं क्या था, शायद ड्राइवर भी हो सकता है, तो देखते हैं क्या प्लग एंड प्ले वाला मामला है यहाँ पर या फिर नहीं। तो PC जो है वो मेरा ऑन हो चुका है एंड यहाँ पर मैं फटाफट से देख लेता हूँ कि क्या मुझे WiFi वाला ऑप्शन यहाँ पर मिल रहा है। तो ये देखो भाई हमारा PC जिसके अंदर हमने अपना WiFi कार्ड लगाया है, वो बेटे इसके पीछे तो भाई एक लाइट भी जलती है जिसमें स्टेटस लिखा आ रहा है, और हो सकता है ब्लिंक इसलिए कर रही है क्योंकि अभी ये कनेक्टेड नहीं है मेरे WiFi से। तो यहाँ पर देखो भाई मैं गया WiFi वाले ऑप्शन के ऊपर एंड यहाँ पर देख सकते हो सभी WiFi मुझे यहाँ पर देखने को मिल चुके हैं। तो यहाँ पर फटाफट से मैं अपने WiFi से कनेक्ट कर लेता हूँ और फिर देखता हूँ कि क्या इस ब्लिंकिंग लाइट पे फर्क पड़ता है या फिर नहीं। दोस्तों WiFi का पासवर्ड मैंने यहाँ पर लिख दिया है एंड जल्दी से हम लोग इससे कनेक्ट कर लेते हैं और भाई जल्दी से हो जा कनेक्ट, और ये हो चुका है हमारा यहाँ पर कनेक्टेड। मैं हूं डॉन और नेट हमें जो है अपने PC के अंदर मिल चुका है एंड स्टेटस वाली जो लाइट है देख सकते हो बहुत तेजी से ब्लिंक हो रही है, तो इसका मतलब डेटा आ रहा है, रिसीव हो रहा है। मे भी हो सकता है किस चीज का इंडिकेटर होगा, बट जैसे पहले स्लो स्लो ब्लिंक हो रही थी अब ये थोड़ी फास्ट ब्लिंक हो रही है। और जो WiFi का सिंबल होता है ना वो भी अब हमारा यहाँ पर नीचे आ चुका है। भाई लोग यार मैंने तुम्हें इस WiFi कार्ड के बारे में सब कुछ बता दिया, बस प्राइस बतानी रह गई। तो ये जो WiFi कार्ड है ये तकरीबन मैंने शायद छह सौ रुपए का परचेस करा था अमेजॉन से, तो आप भी जो इसको परचेस कर सकते हो, लिंक मिल जाएगी आप लोगों को इसकी डिस्क्रिप्शन के अंदर, वहां से जाकर के आप इसको परचेस कर सकते हो।
और अपने नॉन वाईफाई वाले motherboard को वाईफाई motherboard के अंदर तब्दील कर सकते हो। अच्छा, कुछ बातें इंपॉर्टेंट रह गई हैं, वो भी मैं आपको बता देता हूं। कमाल की चीज इस WiFi Adapter के साथ में यह है कि आपको कोई भी एक्सटर्नल कोई भी ड्राइवर इंस्टॉल करने की जरूरत नहीं, सीधा प्लग एंड प्ले वाला मामला है, लगाओ और चलाओ, कोई ड्राइवर डालने की जरूरत नहीं है। अच्छा, अब आप में से काफी सारे लोगों का यह भी डाउट होगा कि भाई एक वो पेन ड्राइव सी आती है ना यूएसबी वाली, वो मेरे पास पड़ी भी है किसी एक ड्रॉर के अंदर, वो मैं पहले यूज करता था पर्सनली, और मैं सच बता रहा हूं उसको तो कूड़े में डाल दो भाई, वो एकदम ही बकवास होती है, वो किसी भी लायक नहीं होती। उसमें मैंने ये चीज बहुत ज्यादा नोटिस करी है कि थोड़ी देर बाद ना उसको यूज करने के बाद पता नहीं क्या होता है कि उसकी डिक्रीज होनी शुरू हो जाती है स्पीड, धीरे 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 उसकी स्पीड गिरती चली जाएगी, जो कि आपको इस वाईफाई कार्ड के साथ में देखने को नहीं मिलेगा। स्टेबल आपको स्पीड्स इसके साथ में देखने को मिलेगी। अच्छा, एक जो ड्रॉबैक है, जो डीमेरिट है, डिसएडवांटेज है इस वाईफाई कार्ड की, वो ये है कि इसके साथ में आपको 5 गीगाहर्ट्ज वाले बैंड का सपोर्ट नहीं मिलेगा, जो सिर्फ 2.4 गीगाहर्ट्ज वाले बैंड्स होंगे सिर्फ उसी का सपोर्ट मिलेगा। तो जी हाँ, ये एक इसका कॉन है और आपके लिए भी हो सकता है अगर आपको थोड़ा सा हायर स्पीड पे इंटरनेट चलाना हो, अगर आपको 5 गीगाहर्ट्ज वाले बैंड के ऊपर इंटरनेट चलाना था तो वो आप इस वाईफाई कार्ड के साथ में नहीं चला सकते हो। उसके लिए आपको थोड़ा सा एक एक्सपेंसिव वाला वर्जन आता है इसका, आई गेस शायद वो हजार रुपए का आता है, ये लगभग छह सौ रुपए कुछ का था, वो हजार रुपए का था, तो हाँ वो चार सौ पांच सौ रुपए महंगा है थोड़ा सा, लेकिन उसके अंदर तुमको जो है 5 गीगाहर्ट्ज का सपोर्ट देखने को मिल जाएगा। तो उसकी भी जो लिंक है बाय करने की वो भी मैं दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में। तो आपको अगर 2.4 गीगाहर्ट्ज वाला लेना है तो वो ले लो, वरना अगर आपको 2.4 प्लस 5 गीगाहर्ट्ज दोनों वाला चाहिए तो आप वो भी बाय कर सकते हो, दोनों ही TP लिंक के हैं, तो क्वालिटी आपको भाई काफी बढ़िया मिलेगी। बाकी ये जो वाईफाई कार्ड्स है और भी काफी सारे ब्रांड्स के आते हैं, जिसका भी आपको पसंद आया आप उसका बाय कर सकते हो। बाकी जो अच्छे लगे और जो मैंने यूज करे अपने लिए उनकी लिंक्स मैंने आपको दे दी है डिस्क्रिप्शन में। बाकी ये वीडियो यार आपको कैसी लगी, अगर हेल्पफुल लगी हो और आप भी अगर ऐसा कुछ ढूंढ रहे थे कि आपको भी वाईफाई चाहिए था और ये वीडियो अगर आपको हेल्पफुल लगी तो भाई लाइक जरूर कर देना इस वीडियो को, सब्सक्राइब जरूर कर लेना हमारे चैनल को, क्योंकि हम ऐसी कुछ कमाल कमाल की पीसी रिलेटेड वीडियोस यार बनाते रहते हैं। मैं मिलूंगा आप लोगों से एक और नए वीडियो के अंदर, तब तक के लिए यार थैंक्स फॉर वॉचिंग।